सबसे ज़्यादा जो गलत हो रहा है वो आम आदमी पार्टी के साथ हो रहा है। आम आदमी पार्टी ईमानदारी से काम कर रही है, फिर भी उसके साथ लगातार गलत हो रहा है। दूसरी पार्टी उन्हें दबाई जा रही है। कौन दूसरी पार्टी? यानी सिर्फ भाजपा सरकार है जो आम आदमी पार्टी को लगातार दबा रही है। कितना भी कोशिश कर ले आम आदमी पार्टी जनता को दिखाने की, सरकार को समझाने की, फिर भी भाजपा सरकार उन्हें छोड़ नहीं रही है। इनडायरेक्टली किसी ना किसी थ्रू उनके नेताओं को फंसाई जा रही है। अरविंद केजरीवाल ने हाल ही में एक और बयान जारी किया। उन्होंने बाकायदा बोला है कि उनकी पार्टी भगत सिंह की तरह है, वो जेल जाने से नहीं डरते हैं, अगर उनके साथ कोई गलत हो रहा है तो पीछे हटेंगे नहीं। साथ ही साथ उन्होंने ये कहा है कि भाजपा सरकार जानबूझकर उनकी पार्टी पर कीचड़ उछालती है, जिससे कि उनकी पार्टी को बदनाम कर सके।
जेल से हमें डर नहीं लगता। तुम लोग सावरकर की औलाद हो जिसने अंग्रेजों से माफी मांगी थी। हम लोग भगत सिंह की औलाद हैं, हम भगत सिंह को अपना आदर्श मानते हैं, जिसने अंग्रेजों के सामने झुकने से मना कर दिया और फांसी पर लटक गया। हमें जेल से, फांसी के फंदे से डर नहीं लगता। कई बार जेल हुआ है हम लोग।
साथ ही अरविंद केजरीवाल ने यह भी कहा है कि पूरे देश में आम आदमी पार्टी आधी हो चुकी है, यानी इनडायरेक्टली उन्होंने बता दिया है कि पूरे देश में आधा हिस्सा आम आदमी सरकार का हो चुका है। यानी कि उन्होंने ठान लिया कि आने वाले चुनाव में जिन जिन राज्यों में चुनाव होंगे आम आदमी पार्टी जीत जाएगी। सवाल ये छोटा सा उठ जाता है कि ये जो भविष्य देख रहे हैं आम आदमी पार्टी, क्या वो सही देख रहे हैं? दूसरा सवाल हमारा ये मन में हो रहा कि आप लोग अगर गलत नहीं है तो क्यों डरते हैं CBI जांच से? क्या फर्क पड़ता है आपको? जांच करने दीजिए, क्योंकि हमारे कानून में भी यही लिखा है कि सौ गुनहगार छूट जाए पर एक बेगुनाह को सजा नहीं मिलती है। अगर आप लोगों ने कुछ गलत किया ही नहीं है तो जांच करने दीजिए ना, क्या फर्क पड़ता है? क्यों आप बड़े-बड़े इंटरव्यू देते हैं? क्यों आप जनता को सामने ये बताना चाहते हैं कि वो लोग निर्दोष हैं? करने दीजिए, जिसका काम है वो करने दीजिए। अगर आप सही हैं तो बच के निकल जाएंगे और आपके अंदर कुछ खोट होगा तो शायद आप पकड़े जाएंगे। खैर, आम आदमी पार्टी की तरफ से जो लगातार बयान आते हैं वो सही है कि गलत, अपनी राय जरूर भेजें और भी अपडेट्स के लिए बने रहे outhum news के साथ। धन्यवाद।